Hello guys, welcome back to the channel. This is Sai dental vlogs. तो आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दे पे बात कर, कर, करूँगा मैं कि जो ओरल कैविटी की बर्निंग होती है ये CURABLE है या ये कभी क्योर होता ही नहीं है। तो एक सवाल ये मुझसे एक पेशेंट ने पूछा था, तो मेरे को मेरे दिमाग में चढ़ गया सवाल कि यार इसका आंसर तो देना पड़ेगा, क्या BURNING SENSATION CURABLE है या इनक्यूरेबल है। देखिए, सबसे पहले तो BURNING SENSATION के मैंने काफी ज्यादा वीडियोस बनाए हैं कि रीजन जानना बहुत जरूरी है फर्स्ट ऑफ ऑल। दूसरी चीज है कि कोविड के बाद से ओरल कैविटी में BURNING SENSATION की प्रॉब्लम बहुत ज्यादा बढ़ गई है। तीसरा कारण है कि BURNING SENSATION की वजह से जो खाना पेशेंट नहीं खा पाता है वो एक तीसरी मेजर प्रॉब्लम है। इन तीन मेजर प्रॉब्लम्स को अगर हम सॉल्व कर दें, खाने के टाइम जलन की प्रॉब्लम एंड जो मन में फियर हुआ है उन, उसको भी हटाने का जो एक, एक हमारा जिम्मेदारी है, उस फियर को भी हटाना है, अपने आप से जिम्मेदारी है। तो बेसिकली हम सबसे पहले कारण को जानते हैं कि BURNING SENSATION मेन किस कारण से होता है। तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट जो BURNING SENSATION होता है हमारे ओरल कैविटी में, अगर हम कोई भी टोबैको प्रोडक्ट्स खाते हैं तो उसकी वजह से हमारे माउथ के अंदर डिफरेंट रिएक्शंस होते हैं, इम्यून रिएक्शंस होते हैं, ऑटो इम्यून रिएक्शन होते हैं, या फिर हमारे टोबैको में जो नाइट्रोसामाइंस होते हैं उसकी वजह से भी हमारे माउथ में लाइकेनॉइड रिएक्शंस होते हैं। तो ये एक मेजर कॉज है स्मोकिंग एंड च्यूइंग टोबैको, इसको पहले बंद करना पड़ेगा। तो अगर आपको ये चीज BURNING SENSATION कम करनी है तो उसके पॉजिटिव फैक्टर्स को बंद करना है पहले, राइट। सिर्फ टेंशन में स्मोक करने से या फिर गुटखा खाने से या पान मसाला खाने से BURNING SENSATION कम नहीं होगा। तो आप बोलते हैं कि इसकी दवाई क्या है। इसके सारे बहुत सारे मेडिकेशंस हैं जो हम लोग यूजुअली पेशेंट्स को प्रिस्क्राइब करते हैं depending about the degree of burn. ऐसा कोई जनरलाइज मेडिसिन नहीं है कि मैं ये मेडिसिन दूं तो आपकी बर्निंग खत्म हो जाएगी। सपोज मैं आपको बर्निंग स्ट्रेस की वजह से हो रहा है, लाइकन प्लानस की वजह से हो रहा है, ओएसएमए की वजह से हो रहा है, उसके बदले में अगर अब मैं आपको स्टेरॉइड दूं तो इनिशियली इनी थोड़ा कम हो जाएगा तीन चार दिनों के लिए, लेकिन फिर दोबारा उतना ही रिबाउंड BURNING SENSATION आपको हर्ट करेगा। तो इसमें क्या होता है कि एक्चुअली हम जब कोई भी एंटीऑक्सीडेंट किसी पेशेंट को देते हैं, हम ये जाने की यहाँ पीछे रह जाते हैं कि उसका रीजन क्या है। तो पहले रीजन फाइंड करने की बहुत इंपॉर्टेंट जरूरत है। तो मेन रीजन इसका जो मैं है हमारे टोबैको और जितने प्रोडक्ट्स है वो है। दूसरा कारण जो इसका main reason of BURNING SENSATION है कि हमारे बॉडी में अगर एनीमिया है, अगर हमारा हीमोग्लोबिन लेवल्स बहुत लो है, तो कि फीमेल्स में ज्यादा होता है आफ्टर प्रेगनेंसी, तो उस कारण से भी हमारे माउथ में बर्निंग होती है। ऐसा मतलब ये नहीं कि हमेशा व्हाइट लीजन्स और oral pre malignant cancer lesions की वजह से ही माउथ में बर्निंग हो रही हो।
राइट। तीसरी चीज है कि स्ट्रेस। हमारे लाइफ में जितना स्ट्रेस है, आजकल की भागदौड़ वाली जिंदगी में इतना स्ट्रेस हो रहा है कि उसकी वजह से भी हमारे बॉडी ऑटोइम्यून अपने सेल्स के फ्री रेडिकल्स जो है हमारे बॉडी में वही अटैक करते हैं हमारे स्किन की म्यूकोसा को, जो कि स्किन की म्यूकोसा को पतला कर देते हैं। तो उसमें भी क्या होता है कि जो केमिकल मीडिएटर्स ऑफ इन्फ्लेमेशन है, मतलब जितने भी इन्फ्लेमेटरी प्रोडक्ट्स हैं हमारे बॉडी के, वो सारे हमारे माउथ को बर्निंग कराते हैं। अब क्योर कैसे करें? तो BURNING SENSATION को अगर क्योर करना है परमानेंटली तो आपको मेडिसिन के अलावा दूसरी ट्रीटमेंट भी करानी होगी, जैसे कि साइकोथेरेपी हो गया, कॉग्निटिव थेरेपी हो गया। अब साइकोथेरेपी मतलब क्या है कि हम अगर कोई भी अंडरलाइंग हमारे अंदर स्ट्रेस है तो उसको डिस्कस करें दूसरे आदमी के साथ, खुल के थोड़ा जिए अपनी प्रॉब्लम्स को। अगर आप साइकेट्रिस्ट के साथ डिस्कस करें या फिर क्लिनिकल साइकेट्रिस्ट साइकोलॉजिस्ट के साथ डिस्कस करें, अपने क्लोज रिलेटिव्स के साथ डिस्कस करें, फ्रेंड्स के साथ डिस्कस करें, तो आपका स्ट्रेस ऑटोमेटिकली रिड्यूस होता है। एंड हमेशा ये चीज याद रखें कि कोई भी डिजीज ऐसा हो जो BURNING SENSATION होता है, it's curable, ऐसा नहीं कि इनक्यूरेबल है। इनक्यूरेबल क्यों हो जाता है? क्योंकि स्ट्रेस की वजह से एक तो हम पान मसाला गुटखा सिगरेट छोड़ नहीं पाते हैं, दूसरा चीज ये क्यों BURNING SENSATION क्यों कम नहीं हो रहा है इसके बारे में भी सोचते हैं कि अरे ये बर्निंग क्यों कम नहीं हो रहा है, इस चीज के बारे में सोचते हैं, तो this also causes a lot of stress. तो इसलिए सब बोलते हैं कि BURNING SENSATION एक बार स्टार्ट हो गई तो खत्म नहीं होती है। खत्म होती है, हो सकती है, सब आपके हाथ में है। तो क्या-क्या चीज करना है इसको CURABLE से INCURABLE करने के लिए रेगुलर एंटीऑक्सीडेंट्स खाना है एक साल तक। उसके बाद आपको स्ट्रेस लाइफ जो भी आपके फैक्टर्स, जो नेगेटिव फैक्टर्स आपके आ रहे हैं आपके, अ, लाइफ में, उस सारे नेगेटिव फैक्टर्स को डिलीट करना है, भले ही उसमें आपको कुछ भी करना पड़े। तो नेगेटिव फैक्टर्स में बहुत कुछ है, मॉनेटरी, अगर पैसा नहीं तो पैसा कमाइए, अगर पढ़ाई नहीं हो पा रही तो पढ़ाई जबरदस्ती करिए, अगर आपको किसी के साथ कुछ बोलना है या फिर कुछ भी जो भी आपको अच्छा लगे वो करना है, मेक योर सोल हैप्पी। तो उसकी वजह से क्या होगा कि आपके अंदर जितने भी फ्री हार्मोन्स, जो फील हैप्पी सेरोटोनिन हार्मोन और जितने भी गुड हार्मोन्स हैं आपके बॉडी में सिक्रीट होंगे और आपके सारे जो लीजन्स और सारे जो आपके माउथ में बर्निंग हो रही कम होंगी। ऐसे काफी सारे पेशेंट्स आते हैं मेरे पास जिनको BURNING SENSATION होती है लेकिन ऐसे विजिबल लीजन्स कुछ माउथ में होते नहीं है, माउथ में कुछ भी नहीं होता है, माउथ एब्सोल्युटली नॉर्मल होता है लेकिन फिर भी बर्निंग होता है। इन सब चीजों में मेन कारण है स्ट्रेस। तो ये CURABLE है। जो भी आपको BURNING SENSATION हो रहा है तो आप जिन जिन को हो रहा है वो रेगुलर एक्सरसाइज करें डाइट के अलावा, प्लस मेडिटेशन करें, प्लस साइकेट्रिस्ट के पास जाके आप काउंसलिंग करें कि क्यों एक्चुअली आपके अंदर मन में क्या जो सबकॉन्शियस माइंड में आपके क्या जो चीज है जो आपको खाया जा रहा है और उसकी वजह से भी BURNING SENSATION होती है। ऐसे बहुत सारे रिसर्चेस हैं कि स्ट्रेस, एंजाइटी एंड डिप्रेशन में ओरल लाइकन प्लानस होता है, इरोसिव लाइकन प्लानस होता है जो कि बर्निंग कराता है। तो जी हाँ, ये CURABLE है, 101% CURABLE है, लेकिन इसमें बहुत टाइम लगता है।
ये कोई कैंसर नहीं है BURNING SENSATION जो कि सर्जरी करवानी पड़े। इस it it's all within you. आप खुद के अंदर से ही ट्रीटमेंट को आप समझिए इस प्रॉब्लम को कि एक्चुअली क्यों हो रहा है, और पैनिक मत होइए। ज्यादातर लोग पैनिक होके डिफरेंट डिफरेंट मेडिसिन ट्राई करते हैं, इन द एंड उनकी बॉडी में मेडिसिन रेजिस्टेंस हो जाती है, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस हो जाती है, जिसकी वजह से उनका कोई भी मेडिसिन असर नहीं करता है। Over I know patients who use steroid for two three years, ointment लगा रहे हैं, टैबलेट खा रहे हैं, तो उसके बाद कोई भी मेडिसिन काम नहीं करेगा ना, अगर आप हाई एंड मेडिसिन पहले से स्टार्ट करोगे तो। इसलिए लोग बोलते हैं कि इनक्यूरेबल है, ये हंड्रेड परसेंट curable है और इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। आई होप ये वीडियो का मतलब आपको समझ में आया होगा। एंड, uh, अगर आपको कोई क्वेरीज है इसके बारे में, BURNING SENSATION के बारे में, एंटीऑक्सीडेंट्स के बारे में, तो you can message me in Instagram Sai underscore dental. And, uh, keep loving this channel. Till then take care, love you all, bye bye.